भाई सभी को हमारा राम राम। और आज हम आपके बीच में जो भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति है, इसके लिए जो हम बीजामृत और घन जीवामृत और जीवामृत बनाते हैं, वो आपको थोड़ा सा समझाएँगे। हमें सबसे पहले ये है कि दिमाग में ये बिठाना है कि यही खेती टिकाऊ खेती है, क्योंकि रासायनिक खेती के दुष्परिणाम हमने देख लिए। पिछले साठ सालों में ज़मीन की उर्वरता कैसे गिरी, बायोडाइवर्सिटी कैसे ख़त्म हुई, खाद्यान्न में रसायन कितने ज़्यादा आए, लोग बीमार कितने ज़्यादा हुए, ग्लोबल वार्मिंग का संकट, जलवायु परिवर्तन का संकट, ये सारी चीज़ों को देखते हैं तो पाते हैं कि हमारी आने वाली पीढ़ियों का भविष्य सब सुरक्षित नहीं है। तो हमारा कर्तव्य है कि किसानों को मोटिवेट करके और रसायनों से मुक्ति दिलाना। हालाँकि आपको बहुत सारे लोग कहेंगे कि रसायन ना होते तो वैसा होता, रसायन ना होते तो हम मर गए होते। आपको एक ही उत्तर करना है, देना है कि मिस्टर 1960 के पहले कोई केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं था, कोई पेस्टिसाइड नहीं था। और सत्रहवीं शताब्दी का इतिहास देखिए, जब ये देश सोने की चिड़िया कहा जाता था, तब हमारे देश में कैसे खेती होती थी। तो खेती वो सनातन संस्कृति की खेती थी, प्राकृतिक खेती थी, भारतीय कृषि पद्धति था, जिसमें हम सर्वे भवन्तु सुखना सर्वे संतु निरामया की बात करते थे और प्रकृति के वैभव को निरंतर सजाए रखने की बात करते थे। खेत की मजबूत मेड़ें थीं, खेत की मेड़ों पर पेड़ थे, लोग जुताई बैल से करते थे, ढाई टन का ट्रैक्टर मिट्टी में नहीं जाता था, मिट्टी कॉम्पैक्ट नहीं होती थी, केंचुआ था, चूहा था, सुरंगें बनाता था, वर्षा का पानी नीचे जाता था, तो 30-40 फुट पर वाटर लेवल था। और 30-40 फुट पर जब वाटर लेवल था तो अपने अपने पूर्वजों से पूछना कि बताइए 30 साल पहले हमने सुना है कि मसूर में, चने में, मटर में, अलसी में, राई में ना पलेवा की ज़रूरत थी और ना सिंचाई की ज़रूरत थी। क्यों? क्योंकि 30-40 फुट का पानी जो होता है वो कैपिलरी सिस्टम से, ओस्मोसिस प्रोसेस से हमेशा ऊपर को चलता है। रास्ते में चना, मटर, मसूर की जड़ें मिल जाती हैं, उनकी प्यास बुझा जाता है और एवेपोरेट हो जाता है। अब वो पानी पहुंच गया डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ फुट दूर, वहाँ से तो कैपिलरी सिस्टम से ऊपर आने से रहा। तो ज़मीन में ऑर्गेनिक कार्बन बहुत था, वाटर लेवल ठीक था, तो हमको ना फर्टिलाइज़र की ज़रूरत थी, बायोडाइवर्सिटी अच्छी थी। चिड़िया बहुत सारे कीड़ों को चिड़िया मेंढक खा जाते थे और ज़मीन में जो पॉजिटिव पैथोजन थे, पॉजिटिव जो बैक्टीरिया थे, वो निगेटिव पर अपना नियंत्रण बना लेते थे।
आज निगेटिव सारे ख़त्म हो गए, अरे पॉजिटिव सब ख़त्म हो गए तो निगेटिव निगेटिव बच गए। हमने कभी तितली को, मधुमक्खी को, केंचुए को, चिड़िया को, मेढक को नहीं मारा, लेकिन ये सब मर गए। और जिनको हम सब लोग मारते रहे वो सब बचे रह गए। तो ये भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति में एक सिद्धांत है, एक सूत्र है कि हम अपने खेतों में वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो केमिकल के प्रयोग से या गर्मी के बढ़ जाने से नष्ट हो गए हैं, उनको कैसे पुनः स्थापित कर दूं। तो इसमें मित्र हम सब लोग एक ड्राम लेते हैं, चाहे बीजामृत बनाए, जीवामृत बनाए, घन जीवामृत बनाए, दस पर्णी अर्क बनाए। इसके जो मेन कंपोनेंट हैं, सबसे मेन कंपोनेंट है बरगद के, पीपल के, पाकड़ के पेड़ के नीचे की मिट्टी। क्योंकि हम कहते हैं सारी चीज़ें हों और मिट्टी ना हो, मिट्टी ना डालें, तो माइक्रोब्स कहाँ से आएंगे? तो मिट्टी जब हम लेंगे तो ऐसे पेड़ की लें कि जिसके पेड़ के नीचे हम कल्पना कर सके इस पेड़ के नीचे बैक्टीरिया प्रचुर मात्रा में होंगे, तो उस पेड़ के नीचे की मिट्टी सबसे उपयोगी है। फिर उसके बाद मैं गोबर डालता हूँ, यूरिन डालता हूँ, गुड़ डालता हूँ, बेसन डालता हूँ। काहे के लिए डालता हूँ? उस बैक्टीरिया का भोजन है, समझ गए ना, वो बैक्टीरिया का भोजन है। तो ये ड्रम लेंगे, अभी इसमें इन्होंने जो है ना 20 किलो गोबर डाल दिया है और यूरिन भी डाल दी है और पेड़ के नीचे की मिट्टी भी डाल दी है। अब हम करेंगे क्या, गुड़ भी डाल दिया, बेसन भी डाल दिया और सब कुछ डाल दिया। अब इसको हम सुबह शाम थोड़ा सा हिला देंगे ताकि ऑक्सीजन का वायु संचार हो जाए, पानी में बैक्टीरिया नीचे ऊपर सब सामग्री जो है मिक्सअप हो जाए और बैक्टीरिया ठीक से खा सके। ध्यान आप लोगों को इतना रखना है जब फील्ड में जाओगे किसान के पास कि किसान को कहना है कि चाचा, दादा, भैया, आपने ये पाँच दिन हो गया ड्राम में घन जीवामृत बनाए हुए, अभी यूज नहीं किया। तो वो कहेगा कि आप ही तो कह गए थे कि जब मिट्टी में थोड़ी नमी हो जुताई करना तब यूज करना, अभी तो सूखा पड़ा, अभी तो यूज नहीं किए। अरे तो एक काम करो, फिर इसके बैक्टीरिया मर जाएंगे, अब इसमें थोड़ा सा गुड़ और बेसन और डाल दो, क्योंकि बैक्टीरिया एक दिन तो आएगा जब बैक्टीरिया का भोजन इस ड्रम में नहीं रहेगा तो वो बेचारा मर जाएगा। तो हमें ये देखना है कि कितने दिन तक इसको ज़िंदा रखने के लिए पुनः इसमें फूड मटेरियल उसका डालना है। दूसरा, हम जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। ये 24 घंटा और 48 घंटा, बहत्तर घंटा का जो टाइम शेड्यूल दिया गया ना, ये मिनिमम वाला है।
कि मिनिमम, और कब मिनिमम? जब हम जो पेड़ के नीचे की मिट्टी लाए थे, अगर उसमें बैक्टीरिया टेन की पावर सिक्स या सेवन होता तो 24 घंटा। अब हमें मालूम नहीं कि जिस पेड़ के नीचे की मिट्टी लाए उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ कितनी थी, बैक्टीरिया की पॉपुलेशन कितनी थी, तो हम मानते हैं 24 घंटे में नहीं होगा, तो हम इसको चार गुना टाइम दे दें, चार दिन इसको दे दें, घन जीवामृत को आठ दिन दे दें, बीजामृत को सोलह दिन दे दें। जितना ज़्यादा टाइम देंगे बैक्टीरियल ग्रोथ उतनी ज़्यादा होगी। और एक ही सिद्धांत है कि हम अपनी ज़मीन में सूक्ष्म जीवाणुओं का संवर्धन अधिक से अधिक कैसे कर दें। अब क्यों करना है? इसलिए करना है कि आपके खेत में बायोमास, जैसे धान का, गेहूं का, जो क्रॉप करते हो, गन्ने का, वो जब हार्वेस्टिंग कर लेते हैं तो ज़मीन के नीचे का पार्ट और ज़मीन के कुछ ऊपर का पार्ट, ये रेजिड्यू वहाँ छूट ही जाता है, हर साल छूटता है। उसको कोई खा करके सड़ा करके ह्यूमस में बदलने वाला जीव नहीं है। क्योंकि केचुआ मैंने मारा, दीमक मैंने मारा, सूक्ष्म जीव मैंने मारा, तो मैं अब सूक्ष्म जीव को इनोकुलेट कर दिया हूँ। और ये जो सूक्ष्म जीव हैं अब मेरे खेत में जो जैव अवशिष्ट पड़े हुए थे उसको खाएंगे और ह्यूमस में कन्वर्ट करेंगे, तो ज़मीन में ऑर्गेनिक मैटर की ऑर्गेनिक कार्बन बढ़ेगा, उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी सुधरेंगी, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी सुधरेंगी। एक ही लक्ष्य है, धरती माँ के वैभव को सजा देना। नमस्कार।
धन्यवाद।